आज बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद की चुनाव होनी है। मौजूदा कार्यकारी अध्यक्ष jpnadda की अगले तीन साल के लिए ताजपोशी की जाएगी। चुनाव के लिए कार्यक्रम की घोषणा कर दी गई है। राष्ट्रीय चुनाव अधिकारी राधा मोहन सिंह ने चुनाव के लिए कार्यक्रम का घोषणा पत्र जारी कर दिया है। आज ही नामांकन दाखिल करना होगा और आज ही नाम वापस लिए जा सकते हैं। jpnadda की ताजपोशी फिलहाल तय मानी जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में विद्यार्थियों को परीक्षा के दौरान होने वाले तनाव से दूर रहने के लिए टिप्स देंगे। वो परीक्षा पे चर्चा दो हज़ार बीस कार्यक्रम में देश भर के छात्रों से रूबरू होंगे। pmmodi का परीक्षा पे चर्चा का ये तीसरा टाउन हॉल कार्यक्रम है, जिसमें विभिन्न वर्गों के छात्रों और शिक्षकों को परीक्षा के दौरान होने वाले तनाव से निपटने के लिए टिप्स दिए जाएंगे। बीजेपी के कार्यकारी अध्यक्ष jpnadda की ताजपोशी में शामिल होने के लिए कई नेता दिल्ली पहुंच चुके हैं। यू पी सी एम योगी आदित्यनाथ और दिल्ली पहुंच चुके हैं। इसके अलावा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत भी यहां पहुंच चुके हैं। यू पी के डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य, कई प्रदेश अध्यक्ष और बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री भी ताजपोशी में शामिल होंगे। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनने के लिए दिल्ली में अहम बैठक की गई। बीजेपी मुख्यालय में अमित शाह की अगुवाई में ये बैठक हुई है, जिसमें बीजेपी शासित राज्यों के कई सी एम, डिप्टी सी एम मौजूदा रहे और बैठक में C M Yogi, deputy C M Keshav Prasad Maurya भी मौजूद थे। कई मुद्दों को लेकर भी बैठक में चर्चा की गई। सपा प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की मौजूदगी में कई नेता पार्टी का दामन थाम सकते हैं। लखनऊ में अखिलेश यादव दोपहर साढ़े बारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। बताया जा रहा है कि मायावती की पार्टी में अखिलेश यादव सेंध लगाते नजर आएंगे। पूर्व मंत्री रामप्रसाद चौधरी, पूर्व सांसद अरविंद चौधरी, पूर्व विधायक दूधराम, राजेंद्र चौधरी, नंदू चौधरी, अखिलेश चौधरी सहित कई नेता सपा का दामन थाम सकते हैं। वहीं छह जिला पंचायत सदस्य, सत्रह पूर्व जिला पंचायत सदस्य, सात पूर्व ब्लॉक प्रमुख और सैकड़ों की संख्या में प्रधान, बी डी सी सहित हजारों लोग सपा की सदस्यता लेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल रोड शो करने के बाद नई दिल्ली विधानसभा सीट के लिए आज अपना नामांकन दाखिल करेंगे। उन्होंने अपने आधिकारिक Twitter अकाउंट से ट्वीट किया है, मैं कल नामांकन भरूंगा, मुझे खुशी होगी अगर आप आशीर्वाद देना, देने आएंगे। केजरीवाल दिल्ली में सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक भी हैं। आज केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी कानपुर दौरे पर रहेंगे। कानपुर में नितिन गडकरी बीजेपी के सी ए ए पर जन जागरण अभियान के तहत रैली करेंगे। नागरिक संशोधन कानून को लेकर वो जन जागरण रैली करेंगे। रैली में सी ए ए के बारे में लोगों को जानकारी दी जाएगी।
निर्भया गैंगरेप मामले में दोषी करार दिए गए पवन कुमार गुप्ता की स्पेशल लीव पिटीशन पर सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करेगा। पवन ने कोर्ट में अर्जी दाखिल की है कि वारदात के वक्त उसकी उम्र अठारह साल से कम थी और वो नाबालिग था। हालांकि इससे पहले दिल्ली हाई कोर्ट ने उसकी इस दलील को खारिज कर दिया है। हाईकोर्ट ने पवन के वकील पर पच्चीस हजार का जुर्माना भी लगाया है। दोषी पवन कुमार गुप्ता ने शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली हाई कोर्ट के उन्नीस दिसंबर के उस आदेश को चुनौती दी थी जिसमें अदालत ने फर्जी दस्तावेज जमा करने और अदालत में हाजिर नहीं होने के लिए उनके वकील की निंदा भी की थी। हालांकि कानून के जानकारों का मानना है कि पवन को सुप्रीम कोर्ट से भी कोई राहत नहीं मिल पाएगी। आज केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी देवरिया महोत्सव में शामिल होगी। शुगर मिल के मैदान में महोत्सव में वो शामिल होने जा रही हैं। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में मुख्य अतिथि के रूप में स्मृति शिरकत करती नजर आएंगी। राम मंदिर निर्माण को लेकर की आज बैठक होनी है। देश भर से तीन सौ से ज्यादा साधु संत बैठक में शामिल होंगे। राम मंदिर निर्माण पर होगा मंथन और माघ मेला क्षेत्र के विप शिविर में भी शामिल होंगे। आचार्य महामंडलेश्वर अवैध स्नात भी बैठक का हिस्सा बनेंगे। दो पौलियों में बैठक की जाएगी। पहली बैठक सुबह दस बजे से एक बजे तक होगी, तो वहीं दूसरी बैठक का समय तीन बजे से छह बजे तक किया गया है। मुगलसराय रेल मंडल को अब पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेल मंडल के नाम से जाना जाएगा। रेल मंत्रालय ने पंद्रह जनवरी को अधिसूचना जारी कर मंडल का नाम बदलने की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही मुगलसराय मंडल कार्यालय सहित सभी कार्यालयों के नाम बदलने की घोषणा भी की गई है। पत्र आते ही स्थानीय मंडल के अधिकारियों ने नाम बदलने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके पहले पांच अगस्त दो हज़ार अठारह को मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन कर दिया गया था। उत्तरकाशी माघ मेले में उत्तराखंड कांग्रेस के अध्यक्ष प्रीतम सिंह ने बतौर मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत की। स्थानीय नेताओं और कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस मौके पर उन्होंने पहाड़ी डांस भी किया। वहीं प्रदेश सरकार पर निशाना साधते हुए प्रीतम सिंह ने कहा कि सरकार रोजगार नहीं दे रही है और न ही विकास कार्यों को लेकर गंभीर है। प्रदेश में कानून व्यवस्था का हाल भी ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सड़क पर उतरकर सरकार की नीतियों का विरोध करेगी। अमरोहा के मखदुमपुर गांव में नौगांवा सामत विधानसभा के कार्यकर्ताओं के साथ कैबिनेट मंत्री चेतन चौहान ने बैठक की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कानपुर रेप पीड़िता की मां की हत्या करने वाले आरोपियों को कड़ी सजा दिलाई जाएगी। साथ ही साथ उन्होंने महाराष्ट्र सरकार को साई मंदिर मामले में हस्तक्षेप कर विवाद का निपटारा करने की भी मांग की है।
परिवहन विभाग की नई बसों में आ रही तकनीकी दिक्कतों को लेकर परिवहन मंत्री यशपाल आर्य बेहद सख्त दिखाई दे रहे हैं। हल्द्वानी स्थित अपने आवास पर यशपाल आर्य ने बताया कि निगम की कई बसों के गियर में तकनीकी दिक्कतें आई है, जिसके चलते कई बार बसों का संचालन रोकना पड़ा, जिससे यात्रियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। परिवहन मंत्री का कहना है कि वो इस संदर्भ में विभाग के उच्च अधिकारियों से बात करेंगे और जरूरत पड़ने पर सभी बसों को कंपनी को वापस भी कर देंगे। आपको बता दें कि परिवहन विभाग ने टाटा कंपनी से एक सौ पचास नई बसें खरीदी थी, जिसमें पिछले महीने से गियर में तकनीकी दिक्कतें आनी शुरू हो गई थी। देहरादून को स्मार्ट सिटी बनाने का काम शुरू हो चुका है। लोगों को जाम का सामना नहीं करना पड़े, इसके लिए ट्रैफिक प्लान भी तैयार कर लिए गए हैं। दरअसल देहरादून में वन वे ट्रैफिक प्लान की शुरुआत हो चुकी है। कई मुख्य सड़कों को वन वे किया गया है। पहली बार इस तरह से देहरादून में वन वे सिस्टम की शुरुआत की गई है, जिससे लोगों को कुछ दिक्कतें भी हो रही है। देहरादून में स्मार्ट सिटी के तहत स्मार्ट सड़कें बनाई जाने की तैयारी चल रही है, जिसके लिए ट्रैफिक जाम की समस्या से निपटने के लिए ट्रायल के तौर पर वन वे ट्रैफिक प्लान शुरू किया गया है। वहीं एस पी ट्रैफिक प्रकाश चंद्र आर्या का कहना है कि इस प्लान से लोगों को शुरुआत में जरूर दिक्कतें हो रही हैं, लेकिन जाम की समस्या के लिए वन वे करना जरूरी है और धीरे धीरे सारा सिस्टम सही हो जाएगा। पूर्व कैबिनेट मंत्री रहे अहमद हसन बाराबंकी में सपा के पूर्व एम एल सी प्रदीप यादव की पुण्यतिथि में शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने केंद्र और राज्य के बी जे पी सरकार पर जमकर हमला किया। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार केवल लोगों को धर्म और जाति के नाम पर लड़ाने का काम करती है। कश्मीरी पंडितों को बसाने के मुद्दे पर अहमद हसन ने कहा कि भाजपा सरकार में कुछ बस नहीं सकता, सिर्फ उजड़ेगा ही। सी ए ए और एन पी आर के मुद्दे पर अहमद हसन ने कहा कि यह भाजपा की रणनीति है, जिससे मुद्दे से जनता का ध्यान भटकाया जा सके। हरदोई की सदर सीट से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव जीते विधायक नितिन अग्रवाल समाजवादी पार्टी का दामन छोड़कर अपने पिता नरेश अग्रवाल के साथ भाजपा में शामिल हो गए हैं। तब से लगातार वो विधानसभा की सदस्यता बरकरार रखते हुए बिना इस्तीफा दिए भाजपा के कार्यकर्ताओं में सम्मिलित हो रहे हैं, जिस पर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रामगोविंद चौधरी ने दल बदल अधिनियम के तहत विधानसभा अध्यक्ष के समक्ष याचिका दी। विधानसभा अध्यक्ष ने संज्ञान लेते हुए प्रमुख सचिव विधानसभा को निर्देशित किया कि उनसे जवाब तलब किया जाए। विधानसभा के प्रमुख सचिव प्रदीप दुबे ने नितिन अग्रवाल को नोटिस जारी कर सात दिन में जवाब देने को कहा है। एटा में गायों का आतंक लगातार बढ़ रहा है। सरकार के कड़े निर्देशों के बाद भी आवारा गायों और सड़कों को प्रशासन गौशाला में नहीं भेज पा रही है और किसानों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। गायों के झुंड ने किसानों की फसल का बुरा हाल कर दिया है। किसानों का कहना है कि दिन रात फसल की रखवाली करनी पड़ रही है। ऐसे में उनकी समस्या लगातार बढ़ रही है और जिला प्रशासन उसका कोई उपाय नहीं निकाल पा रहा है।
फिरोजाबाद में थाने के पास एक बुजुर्ग की संदिग्ध परिस्थिति में मौत हो गई। परिजन ने हत्या का शक जताया है। एस पी सिटी और सी ओ टुंडला ने घटना की सूचना मिलते ही मौके पर घटनास्थल का मुआयना किया। घर में अकेले रहते थे मृतक बुजुर्ग, वो महाराष्ट्र के पुणे के रहने वाले हैं। परिवार में पत्नी सहित दो बेटी और बेटा भी है। घटना की जानकारी के बाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। पुलिस ने अपनी जांच शुरू कर दी है। उधम सिंह नगर जिले से प्रदेश मुख्यालय भेजे गए एक गोपनीय पत्र ने हड़कंप मचा दिया है, जिसमें जिला उधम सिंह नगर पुलिस में तैनात दो पुलिसकर्मियों पर ट्रांसफर के एवज में अवैध वसूली का आरोप लगा है। जिला मुख्यालय रुद्रपुर में तैनात दो पुलिसकर्मियों के खिलाफ जिले के ही एक व्यक्ति द्वारा गोपनीय पत्र के माध्यम से गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसके बाद से ही पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। आरोप है कि एस एस पी के पी आर ओ और स्टेनो ने मिलकर ट्रांसफर के नाम पर खूब पैसा कमाया है। अब पत्र की कॉपी सोशल मीडिया में वायरल हो रही है। मामले में पुलिस मुख्यालय की तरफ से जांच के आदेश भी दिए गए हैं। हमीरपुर जिले के मौदहा कस्बे में सरेआम गोली चलने से अफरा तफरी मच गई। बच्चों के बीच हुई मामूली विवाद में गोली चली है। बच्चों के आपसी विवाद ने एक पक्ष के लोग दूसरे पक्ष पर हुए हमला कर दिया। हमलावरों में एक सिपाही है और उसकी पीलीभीत में तैनाती है। पीड़ित पक्ष ने सिपाही पर तमंचे से फायर करने का आरोप लगाया है। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने एक महिला सहित चार घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मोहदा में भर्ती कराया, जहां से प्राथमिक उपचार के बाद घायलों को सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया। पुलिस आरोपी और उसके साथियों की तलाश कर रही है। नोएडा थाना फेज थ्री में स्थित एक मकान में चोरों ने घर का ताला तोड़कर घर में रखे करीब पच्चीस तोले सोने के जेवरात सहित पंद्रह लाख की नकदी चुरा कर फरार हो गए। घटना के समय परिवार एक शादी समारोह में गया हुआ था। पीड़ित परिवार थाने में मामला दर्ज करा दिए हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है। औरैया जिले के सुल्हापुर गांव में भाजपा महिला मोर्चा की मंडल हालत में शव मिलने से सनसनी फैल गई। घटनास्थल से पाँच सौ मीटर की दूरी पर महिला की बाइक पड़ी होने के बाद ग्रामीणों ने हत्या किए जाने की आशंका जताई है। रतवा गांव की रहने वाली शिखा पाल घर से बाइक पर सवार होकर निकली थी, जिसके बाद उनकी संदिग्ध हालत में शव सलाहपुर गांव में मिलने से सनसनी फैल गई है। शव मिलने की सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस मामला दर्ज करके मामले की जांच कर रही है। भदोही जिले के रहने वाले चावल व्यापारी की बीती सोलह तारीख को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिस मामले में पुलिस ने खुलासा करते हुए एक तमंचा के साथ दो आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया। मृतक व्यापारी के साथी ने दो लाख रुपए की एक बदमाश को सुपारी देकर हत्या कराई थी।
कौशाम्बी जिले के इस्माइलपुर गांव में उस समय हड़कंप मच गया जब मिट्टी का टीला गिरने से आधा दर्जन महिलाएं और किशोरियां मिट्टी में दब गई। महिलाओं के शोर मचाने पर ग्रामीणों ने दबे लोगों को निकाला, लेकिन एक किशोरी की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन महिला और एक किशोर गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिनको जिला अस्पताल भेजा गया है और उनका इलाज चल रहा है। मसूरी में निवास कर रहे मजदूरों ने I D H के समीप मजदूरों के लिए बन रही निर्माणाधीन बिल्डिंग को लेकर भाजपा मंडल अध्यक्ष से चर्चा की और उन्हें अपनी परेशानियों से अवगत कराया। मजदूरों ने बताया कि निर्माण एजेंसी द्वारा चालीस कमरे तैयार किए जाने थे, लेकिन आज तक केवल चौबीस कमरे ही तैयार हो पाए हैं। उनमें से भी अधिकांश में बाहरी लोगों द्वारा कब्जा किया गया है। साथ ही उन्होंने बताया कि पालिका द्वारा बिल्डिंग के समीप ही कूड़ा डंपिंग जोन बना दिया गया है, जिस वजह से बिल्डिंग में रहना मुश्किल हो गया है। ललितपुर में शादी समारोह के दौरान महिलाओं से छेड़खानी करना एक शख्स को महंगा पड़ गया। यहाँ मौजूद महिलाओं ने मनचले की अच्छी तरह से पिटाई कर दी। पुलिस को इस मामले की सूचना मिल गई, जहां मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी युवक को अपने हाथ ले लिया। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। यू पी के हापुड़ में पिलखुवा नगर पालिका में दो सरकारी कर्मचारियों ने दो युवकों की फर्जी हाजिरी का रजिस्टर बनाकर हाईकोर्ट में याचिका दायर करने का मामला सामने आया है। वहीं कोर्ट ने पुख्ता सबूत न दिखाए जाने के चलते याचिका को खारिज कर दिया, जिसके बाद नगरपालिका अधिवासी अधिकारी ने दोनों युवकों के खिलाफ एफ I R दर्ज कराने के निर्देश दिए हैं और दोनों कर्मचारियों को आरोप पत्र जारी करते हुए विभागीय जांच बैठा दी गई है। बिजनौर में सी ए ए को लेकर हुई हिंसा में नठार थाना क्षेत्र में गोली लगने से दो युवकों की मौत हो गई। पीड़ित परिवारों से मिलने के लिए बदायूं के पूर्व सांसद धर्मेंद्र यादव पहुंचे। इस दौरान उन्होंने पांच लाख का चेक भी दिया। साथ ही जो लोग हिंसा के दौरान घायल हुए थे उन्हें पचास हजार की आर्थिक सहायता भी दी गई है। धर्मेंद्र यादव के मुताबिक ये आर्थिक सहायता अखिलेश यादव के कहने पर दी जा रही है। मुरादाबाद से होमगार्ड का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें होमगार्ड शराब के नशे में हंगामा करते हुए नजर आ रहा है। बिलारी के गन्ना समिति के पास जवान ने शराब के नशे में धुत होकर बवाल काटा। मौके पर मौजूद लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस होमगार्ड प्रवीण को साथ लेकर चली गई। उन्नाव में एक लड़की के साथ पड़ोस में रहने वाले एक युवक ने छेड़छाड़ करने की कोशिश की, जिसका विरोध करने पर आरोपी ने लड़की के पिता को ही मौत के घाट उतार दिया। घटना से इलाके में हड़कंप मचा हुआ है, जिससे गुस्साए ग्रामीणों में अजगैन मोहन मार्ग पर जमकर हंगामा किया। साथ ही लोगों ने पीड़ित परिवार को प्रशासन से अधिक सहायता देने की भी मांग की है। वहीं पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार करके मामले की जांच कर रही है।
ग्रेटर नोएडा में मूलभूत सुविधाएं हटाए जाने पर गौर सिटी में रहने वालों ने जमकर प्रदर्शन किया। गौर बिल्डर के खिलाफ सोसाइटी के लोगों ने प्रदर्शन किया। प्रदर्शन में बच्चों और बुजुर्ग सहित सैकड़ों लोग प्रदर्शन में शामिल हुए। लोगों ने बिसरख थाना क्षेत्र की गौर सिटी एक सेंट्रल पार्क रेवेन्यू में प्रदर्शन किया है। जालौन में रामलीला के नाम पर अश्लील डांस किया जा रहा है। यहां के कोच थाना क्षेत्र के एटा गांव में रामलीला का आयोजन किया गया, जिसमें बार बालाओं ने खुलेआम डांस किया। अलीगढ़ में दो गुटों के झगड़े में एक मजदूर की जान चली गई। कपड़ा शोरूम पर मृतक काम करने जा रहा था और हर रोज की तरह काम खत्म करके निकलने के लिए खड़ा था। तभी शोर शराबा शुरू हुआ और दो गुट दौड़ते हुए आए और एक दूसरे पर फायरिंग करने लगे। इसी बीच एक गोली मजदूर को लगकर मौत हो गई। बाराबंकी में बीते दिनों शौचालय में रसोई घर बनाने का मामला सामने आने से जिला प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है। मीडिया में खबर आते ही आनन फानन में आला अधिकारी ग्रामीण के घर पहुंच गए। मामला में ग्रामीण राम प्रकाश ने कहा कि अधिकारी मेरे पास आए और जेल में बंद करने की धमकी भी दी है। उन्होंने सादे कागज पर भी साइन कराया, जिसके बाद से उसका पूरा परिवार काफी डरा हुआ है। अमरोहा में नाबालिग छात्र को अगवा करके गैंगरेप को अंजाम दिया गया। पुलिस एक आरोपी को गिरफ्तार कर ली है। रेप करने से पहले दरिंदों ने बाकायदा एक सोची समझी साजिश की आ, साजिश को अंजाम दिया। दोस्त के जरिए आरोपी ने गिफ्ट देने के बहाने पहले पीड़िता को गहरोला बुलाया, उसके बाद से अगवा कर लिया। पीड़िता ने बताया कि उसे अगवा करके एक जंगल में लेके गए, जहां पर एक कमरे में उसके साथ तमंचे के बल पर चार लोगों ने हैवानियत की सारी हदें पार कर दी। बुलंदशहर में अज्ञात युवक का शव मिलने से इलाके में हड़कंप मच गया है। लोगों ने जब सड़क के किनारे युवक का जला हुआ शव देखा तो इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है, जिसमें घटनास्थल से खाली कारतूस भी मिला, जिससे हत्या के बाद जलाने की आशंका जताई जा रही है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर जांच शुरू कर दी है। दिल्ली पुलिस के एक दरोगा के खिलाफ महिला थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है। आरोप है कि दरोगा ने नौकरी लगवाने का झांसा देकर पीड़िता को झांसे में ले लिया था। तीन लाख रुपए भी हड़प लिए थे। इतना ही नहीं, आरोपी पीड़िता का अश्लील वीडियो वायरल करने की धमकी देकर चुप रहने का दावा भी बना रहा है, जिसके बाद पीड़िता ने एस एस पी से न्याय की गुहार लगाई है।
गौरव चंदेल की हत्या के बाद गाजियाबाद के महरौली से लूटी गई दूसरी कार मसूरी थाना क्षेत्र के आकाश नगर में ही मिल गई, जहां से गौरव चंदेल की कार मिली थी। उसमें एक किलोमीटर दूर खाली प्लॉट में यहां टियागो कार पुलिस को तीन दिन बाद खड़ी मिली है। दूसरी ओर पुलिस की अलग अलग टीमों ने शनिवार को दिल्ली, हरियाणा और यू पी के पांच शहरों में छापेमारी की। उत्तराखंड उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के नाम का प्रयोग कर छात्रों को कैथन बैंक खुलेआम बेची जा रही है। ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से जानकारी मिलने पर देहरादून और हल्द्वानी के कई जगहों पर छापेमारी भी की गई। समाज कल्याण विभाग में हुए छात्रवृत्ति घोटाले में चल रही एस I T जांच के दौरान छह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए सभी छह लोग देहरादून के रहने वाले हैं। पौड़ी गढ़वाल में नेशनल हाईवे अट्ठावन पर हादसों का सिलसिला लगातार जारी है। एक कार धारी देवी के पास अलकनंदा नदी में जा गिरी, जिसमें दो लोगों की मौत हो गई, जबकि एक महिला गंभीर रूप से घायल बताई जा रही है। सरोवर नगरी नैनीताल के रामगढ़, मुक्तेश्वर, धनाचुली से लगे क्षेत्रों में इस बार जमकर बर्फबारी हो रही है। ये बर्फबारी पहाड़ी इलाकों में होने वाले फलों और सब्जियों के लिए वरदान साबित हो रही है। उत्तराखंड में आज भी कई गांव ऐसे हैं जहां सभी सड़कें नहीं हैं, जिसका खामियाजा ग्रामीणों को भुगतना पड़ रहा है। ताजा मामला सामने आया है पिथौरागढ़ जिले से, जहां सड़क न होने की वजह से महिला को कड़ाके की ठंड में खेत के बीच में ही बच्चे को जन्म देना पड़ा। देश के पहाड़ी इलाकों में लगातार बारिश और बर्फबारी हो रही है, जिसकी वजह से केदारनाथ हाईवे पर स्लाइडिंग हो रही है। स्लाइडिंग की वजह से बांसबांटा में सड़क पर मलबा भी आ गया। बेंगलुरु वनडे में भारत ने शानदार जीत हासिल की है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को सात विकेट से हरा दिया, जिसके साथ ही भारत का सीरीज पर दो एक से कब्जा हो गया। भारत के स्टार चाइनामैन गेंदबाज कुलदीप यादव ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ राजकोट वनडे मैच में अहम मौके पर दो विकेट लेकर टीम इंडिया को जीत दर्ज करवाई है। अजय देवगन इस समय अपनी हालिया रिलीज हुई film Tanhaji the unsung warrior की सक्सेस को एंजॉय कर रहे हैं। वहीं उनकी अपकमिंग स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म मैदान को लेकर नया अपडेट सामने आया है। इस फिल्म में अब अजय देवगन के ऑपोजिट साउथ फिल्म इंडस्ट्री की national award winner actress Priyamani नजर आएंगी। Bollywood superstar Shahrukh Khan film industry में पिछले कुछ समय से एक बड़ी हिट की तलाश में है। किंग खान की पिछली कुछ फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन नहीं किया। प्रियंका चोपड़ा और निक जोनस की जोड़ी एक बार फिर पर्दे पर साथ नजर आ रही है। जोन्स ब्रदर्स का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें दोनों रोमांटिक अंदाज में नजर आ रहे हैं।